नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से केबी परिवार में। आज के इस वीडियो में हम विश्व के प्रमुख देशों के बारे में, उनकी स्थिति कहां पर है, उनकी राजधानी क्या है और उनकी मुद्रा क्या है, इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन एक बात मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि मैंने यहाँ पर एशिया महाद्वीप के देशों को शामिल नहीं किया है, क्योंकि एशिया महाद्वीप के जितने भी देश हैं उनमें से लगभग सारे के सारे महत्वपूर्ण हैं। तो उन सारे देशों के बारे में हम लोग एक अलग वीडियो में पढ़ेंगे और साथ ही साथ उसी वीडियो में हम ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के देशों के बारे में भी पढ़ेंगे। अब आपको यहाँ पर सुनकर लग रहा होगा कि ऑस्ट्रेलिया में तो बिल्कुल एक ही देश है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को हम संयुक्त रूप से ओशिनिया भी कहते हैं और उसमें कुल मिलाकर के देशों की संख्या लगभग तेरह है। तो उन तेरह देशों को और एशिया महाद्वीप के पचास देशों को, इनको हम लोग एक सेपरेट वीडियो में अलग से पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग बाकी जितने भी हमारे महाद्वीप हैं उनके प्रमुख देशों के बारे में बात करेंगे और वीडियो के लास्ट में उनकी मुद्राएं क्या है इसके बारे में भी हम जानेंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और अगर वीडियो आपको नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो क्यों नहीं पसंद आया, जिससे मैं आपके लिए और बेहतर वीडियो बना सकूं। तो चलिए वीडियो की हम लोग शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर जब मैं आपको किसी भी महाद्वीप के बारे में बताऊंगा तो आपको ये map तुरंत दिमाग में आ जाना चाहिए कि यहाँ पर हमारा उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका, एशिया और ऑस्ट्रेलिया, तो इन चारों महाद्वीपों के देशों के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर में हमारे किस महाद्वीप में कितने देश हैं। तो अगर देशों की संख्या की बात करें तो आपको मिलेंगे एशिया में 50 देश, उसके अलावा अफ्रीका में सर्वाधिक देश हैं चौवन, यूरोप की बात करें तो यहाँ पर इक्यावन है, उत्तरी अमेरिका में तेईस है, दक्षिणी अमेरिका में बारह है और ऑस्ट्रेलिया में कुल मिला के देशों की संख्या है चौदह। तो यहीं पर हम लोग जो प्रमुख देश हैं अफ्रीका के, यूरोप के, उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका के, इनके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे यूरोप के देशों के बारे में। किसके बारे में? यूरोप के देशों के बारे में। तो यूरोप में चलिए सबसे ऊपर चलते हैं और यहाँ पर सबसे ऊपर हमारा एक देश है जिसे हम लोग कहते हैं नॉर्वे। कौन सा देश है ये? ये हमारा है नॉर्वे। और नॉर्वे की राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है ओस्लो। इसकी राजधानी क्या है? ओस्लो। नॉर्वे के बाद में अगला इसी से सटा हुआ हमारा देश है जिसे हम लोग कहते हैं स्वीडन। क्या नाम है इसका? इस देश का नाम है स्वीडन। और स्वीडन की राजधानी क्या है? स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम। स्टॉकहोम समझौते के बारे में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा और अभी हाल ही में न्यूज में भी था स्टॉकहोम सम्मेलन। तो आपको याद रखना है स्वीडन और इसकी राजधानी है स्टॉकहोम।
इसके बाद में अगला हमारा देश है जिसे हम लोग कहते हैं फिनलैंड। झीलों का देश, आपको याद होगा कि इसे हम झीलों का देश कहते हैं। तो ये हमारा है फिनलैंड और इसकी राजधानी क्या है? हेलसिंकी। देखिए, इस वीडियो को तो हम लोगों को सबसे पहले पढ़ना चाहिए था। मैपिंग में सबसे पहले हमें देशों की स्थिति के बारे में जानना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि उसके बाद में जब मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, चाहे जलवायु की बात करें, चाहे वहाँ की खनिज की बात करें, चाहे वहाँ की मिट्टी की बात करें, या फिर अन्य चीज़ों की बात करें, जब आपके दिमाग में सभी देशों की इमेज भली भांति होगी तो आप लोग और बेहतर ढंग से चीज़ों को समझ पाएंगे। तो यहाँ पर हमने तीन देशों की बात की, सबसे ऊपर नॉर्वे, उसके बाद में स्वीडन और फिनलैंड। तो आपको ये लोकेशन एग्जैक्ट ऐसे याद होनी चाहिए। और अगर आप कहीं पर आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो वहां पर जब आप map के जरिए इन देशों को निरूपित कर देंगे तो जाहिर सी बात है औरों के मुकाबले आपको वहां पर बहुत ही बेहतर अंक मिलेंगे। इसके बाद में यहाँ पर हमारा एक छोटा सा देश है जो कि पहले यूएसएसआर, जो कि वर्तमान में रसिया है, उसका हिस्सा था, और इस देश को हम लोग कहते हैं एस्टोनिया। क्या नाम है इसका? इसका नाम है एस्टोनिया और इसकी राजधानी है तलिन। इसकी राजधानी क्या है? तलिन। एस्टोनिया के ठीक नीचे आएंगे तो इसी से सटा हुआ एक देश है जो कि पहले रूस का ही हिस्सा था और इस देश का नाम है क्या? लातविया। तो एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, इनके बारे में आपने सुना भी होगा। तो ये हमारा है लातविया और यहाँ की राजधानी है रीगा। क्या नाम है? यहाँ की राजधानी है रीगा। अगला हमारा इसी के नीचे ठीक देश है जिसके बारे में अभी मैंने आपको बताया, और इस देश का नाम है लिथुआनिया। क्या नाम है? लिथुआनिया। तो एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया। लिथुआनिया की राजधानी क्या है? विल्नियस। क्या नाम है? विल्नियस राजधानी है लिथुआनिया की। इसके बाद में अब हम लोग चलते हैं थोड़ा सा आगे। यहां पर आप आएंगे, ये आप जो देख रहे हैं इस देश को, ये हमारा कौन सा देश है? यहां पर इसे हम लोग कहते हैं नीदरलैंड। क्या नाम है इसका? इसका नाम है नीदरलैंड और यहाँ की राजधानी क्या है? एम्स्टर्डम। क्या नाम है इसकी राजधानी की? एम्स्टर्डम। तो याद रखना है नीदरलैंड कहां पर स्थित है और इसकी राजधानी क्या है। नीदरलैंड के बाद में अब हम चलेंगे पूरे हमारे नीचे के भाग में, यूरोप के नीचे भाग में। तो इस देश के बारे में आपको पता ही होगा जिसे हम लोग कहते हैं पुर्तगाल। क्या नाम है इसका? पुर्तगाल। और पुर्तगाल की राजधानी क्या है? लिस्बन। पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन। पुर्तगाल से सटा हुआ एक जो देश हमारा है, इस देश के बारे में भी आपको पता होगा, इसे हम लोग कहते हैं स्पेन। और स्पेन की राजधानी क्या है? मैड्रिड। क्या नाम है? स्पेन की राजधानी का नाम है मैड्रिड। और स्पेन के ठीक ऊपर जो हमारा देश है इसे हम लोग कहते हैं फ्रांस। फ्रांस की राजधानी क्या है? पेरिस। और मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर पिरेनीज पर्वत जो है वह स्पेन और फ्रांस के बीच में सीमा बनाता है। तो याद रखना है आपको पुर्तगाल, स्पेन और फ्रांस। पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन, स्पेन की राजधानी मैड्रिड और फ्रांस की राजधानी हो गई पेरिस। इसके बाद में यहाँ पर आइए नीचे के भागों में, तो ये एक हमारा देश है जिसे हम लोग कहते हैं मैसिडोनिया। क्या नाम है इसका? मैसिडोनिया। और यहाँ की राजधानी है स्कोपिया। क्या नाम है? इसकी राजधानी का नाम है स्कोपिया। मैसिडोनिया के ठीक ऊपर आप जब जाएँगे तो यहाँ पर एक देश है जिसे हम लोग कहते हैं बल्गारिया। क्या नाम है इसे? बल्गारिया। और बल्गारिया की हमारी राजधानी है सोफिया। यहाँ पर आप एक छोटा सा हिस्सा देख रहे होंगे, ये जो छोटा सा हिस्सा यहाँ पर, ये देखिए, ये छोटा सा हिस्सा, ये मुख्य रूप से यहीं से हमारा है टर्की। तो टर्की का ये हिस्सा है। और मैंने आपको एशिया वाले वीडियो में भी बताया था कि हमारे कुछ देश ऐसे हैं विश्व के जो एक से ज़्यादा देशों के साथ में अपनी एरिया को शेयर करते हैं। तो टर्की की बात करें तो ये आपको एशिया में भी मिलेगा और यहाँ पर यूरोप में भी मिलेगा। बल्गारिया की बात हम कर रहे थे, बल्गारिया की राजधानी है सोफिया। बल्गारिया के ठीक ऊपर यहाँ पर एक हमारा देश है जिसे हम लोग कहते हैं रोमानिया। क्या नाम है इस देश का? इस देश का नाम है रोमानिया और इसकी राजधानी है बुखारेस्ट। अब यहीं पर हमारा एक देश और है छोटा सा जिसे हम लोग कहते हैं ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया, सॉरी ऑस्ट्रिया नाम है और इसकी राजधानी है वियना। तो यहाँ तक हमने देखा। अब हम लोग आगे चलते हैं और अन्य देशों के बारे में बात करते हैं। जैसे कि हमने बात की थी नीदरलैंड की, और नीदरलैंड के नीचे ये जो आपको रेड कलर की कंट्री दिख रही है इसे हम लोग कहते हैं बेल्जियम। क्या नाम है इसका? बेल्जियम। और इसकी राजधानी है ब्रसेल्स या ब्रसेल्स, या इसे हम ब्रसेल्स भी कहते हैं। बेल्जियम के बाद में यहाँ पर आपको एक बड़ी सी देश दिख रहा होगा जिसे हम लोग कहते हैं जर्मनी। जर्मनी की राजधानी क्या है? बर्लिन। और बर्लिन की दीवार के बारे में आपको पता ही होगा कि जब 1945 का विश्व युद्ध समाप्त हुआ था तो उस समय बर्लिन दो हिस्सों में बंट गया था और जर्मनी भी हमारा दो हिस्सों में बंट गया था, लेकिन बाद में बर्लिन की दीवार गिरी और जर्मनी पुनः एकीकृत हुआ था। तो जर्मनी की राजधानी क्या है? बर्लिन। उसके बाद में यहाँ पर जो आपको अंगूठे के शेप का एक देश दिखाई दे रहा है, इस देश को हम लोग कहते हैं डेनमार्क। क्या नाम है इसका? डेनमार्क। और यहाँ की राजधानी है कोपेनहेगन। तो जितने भी हमने ऊपर के देशों की बात की, चाहे नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड हो या डेनमार्क हो, जर्मनी हो, यूरोप के देश सर्वाधिक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे प्रश्न ज्यादातर पूछे जाते हैं, क्योंकि सर्वाधिक विकसित देश आपको मिलेंगे यूरोप में ही। तो यूरोप के देशों को आपको याद रखना है। डेनमार्क के बाद में यहाँ पर हमारा एक और देश है जिसे हम लोग कहते हैं पोलैंड। क्या नाम है इसका? पोलैंड। और पोलैंड पर ही सबसे पहले हिटलर ने आक्रमण किया था और यहाँ की राजधानी है वर्साय। वर्साय की संधि के बारे में भी आपने सुना होगा। तो ये सारी चीजें जब आप कभी विश्व का इतिहास पढ़ेंगे तो वहां पर आपको ये सारी चीजें बहुत ही काम आएंगी।
उसके बाद में यहाँ पर भी एक हमारा बड़ा सा देश है जो कि पोलैंड के साथ में सीमा बनाता है और इस देश का नाम है बेलारूस। क्या नाम है इसका? बेलारूस। और बेलारूस की राजधानी है मिन्स्क। क्या नाम है? मिन्स्क यहाँ की राजधानी है। पुनः अब हम लोग नीचे आते हैं। यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे इस देश का नाम क्या है? आयरलैंड। आयरलैंड की राजधानी है डबलिन। आयरलैंड की राजधानी डबलिन। और ये जो आपको पूरा हिस्सा दिख रहा है ये हमारा है इंग्लैंड। और इंग्लैंड की राजधानी तो आपको पता ही होगी क्या है? लंदन। उसके बाद में फ्रांस के बगल में ये जो आपको रेड कलर का एरिया दिख रहा होगा, ये हमारे विश्व का एक बहुत ही महत्वपूर्ण देश है जिसका नाम है स्विट्जरलैंड। क्या नाम है इसका? स्विट्जरलैंड। और यहाँ की राजधानी है बर्न। देखिए, हमारे जितने भी महत्वपूर्ण कार्यालय स्थित है, जितने भी मुख्यालय स्थित है, वह हमारे हैं स्विट्जरलैंड में। और स्विट्जरलैंड में वह सारे स्थित है जिनेवा में। लेकिन ये चीज आपको याद रखनी है कि स्विट्जरलैंड की राजधानी जिनेवा नहीं है, स्विट्जरलैंड की राजधानी है बर्न। तो कई बार लोगों को यही लगता है कि सारे जो मुख्यालय हैं यहीं पर हैं, तो हो सकता है कि स्विट्जरलैंड की राजधानी जिनेवा में हो, लेकिन स्विट्जरलैंड की जो राजधानी हो वह जिनेवा में नहीं है। स्विट्जरलैंड के आप ठीक नीचे आएँगे तो यहाँ पर हमारा एक देश है जिसे हम लोग कहते हैं इटली, जहाँ की सोनिया गांधी हैं, और इटली की राजधानी है रोम। इटली की राजधानी क्या है? रोम। रोम के भीतर, यानी कि जो रोम शहर है इटली का, उसके भीतर एक देश स्थित है। तो आप लोगों से मैं जानना चाहूंगा कमेंट सेक्शन में उस देश के बारे में आपको बताना है कि वह कौन सा देश है जो हमारे इटली शहर के सबसे अंदर स्थित है। इसके अलावा एक प्रश्न आपके लिए और है कि जो फ्रांस है, फ्रांस में भी एक हमारा छोटा सा देश है, इस देश के बारे में भी आपको बताना है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। देखिए, जिन प्रश्नों के आपके जवाब पता हो आपको लिखना चाहिए, अगर नहीं पता है तो आपको सर्च करके लिखना चाहिए। इससे क्या होगा कि जब आप चीज़ों को लिखना सीखेंगे या लिखने का प्रयास करेंगे तो वह चीज़ें आपको और बेहतर ढंग से याद हो जाएंगी। अब हम लोग यूरोप के बाद में चलते हैं उत्तरी अमेरिका में। तो उत्तरी अमेरिका में वैसे तो तेरह देश हैं, लेकिन हमें दो तीन के बारे में पढ़ना है। आइए जान लेते हैं। सबसे पहले तो ऊपर का यह जो बड़ा सा हिस्सा दिख रहा है इसे हम लोग कहते हैं कनाडा। और कनाडा की राजधानी क्या है? ओटावा। क्या है? कनाडा की राजधानी हमारी है ओटावा। कनाडा के ठीक नीचे हमारा एक देश है जिसे हम लोग कहते हैं उत्तरी अमेरिका। तो उत्तरी अमेरिका के बारे में आपको याद रखना है कि ये आपका यहाँ भी है और ये जो ऊपर का हिस्सा अलास्का है ये भी हमारे उत्तरी अमेरिका का ही पार्ट है। तो अमेरिका की बात करें तो अमेरिका के बारे में तो आपको पता ही होगा कि ये हमारा है यूएसए और इसकी राजधानी क्या है? वाशिंगटन डीसी। एक चीज से प्रश्न और पूछा जाता है इनकी सीमाओं से। तो सबसे पहले ये हमारी उनचास डिग्री लाइन बनाती है इनके बीच में सीमा कनाडा और यूएसए के बीच में। उसके बाद में जो हमारे पांच लेक हैं, द ग्रेट लेक्स ये, और फिर यहाँ पर सेंट लॉरेंस नदी, तो ये तीनों मिलकर के यूएसए और कनाडा के बीच में सीमा बनाती हैं।
यूएसए के नीचे आप आएँगे तो यहाँ पर हमारा एक देश है जिसे हम लोग कहते हैं मैक्सिको, और मैक्सिको की राजधानी है मैक्सिको सिटी। तो ये तो बहुत ही आसान है, इसको आप आसानी से याद कर सकते हैं। फिर यहाँ पर हमारा एक द्वीपीय देश है जिसका नाम है क्यूबा, और क्यूबा की राजधानी क्या है? हवाना। तो क्यूबा के बारे में भी आपको याद रखना है। नीचे फिर हमारा जमैका हो गया, कोस्टारिका हो गया, तो ये सारे हमारे देश हो गए। फिर सूरीनाम यहाँ पर है, होंडुरस है, तो ये सारे बहुत ही छोटे छोटे देश हैं, पनामा है, तो इनको भी आपको थोड़ा सा map में देख सकते हैं। अब यहाँ पे इनको दिखाना संभव नहीं था, इसीलिए मैंने यहाँ पर नहीं दिखाया। तो उत्तर अमेरिका के बारे में हमने देख लिया। अब हम लोग चलते हैं दक्षिण अमेरिका में। तो ये है हमारा दक्षिण अमेरिका। यहाँ पे जो सबसे बड़ा देश है इसके बारे में तो आपको पता होगा, ये हमारा कौन सा देश है, इसे हम लोग कहते हैं ब्राजील। क्या नाम है इसका? ब्राजील। और यहाँ की राजधानी भी आसान है याद करना, राजधानी यहाँ की है ब्राजीलिया। ब्राजील की राजधानी क्या है? ब्राजीलिया। ब्राजील के बाद में ऊपर आप चलेंगे तो ये हमारा एक प्रमुख देश है, प्रमुख तेल उत्पादक देश है, और इस देश का नाम है वेनेजुएला। वेनेजुएला की राजधानी क्या है? कराकस। वेनेजुएला की राजधानी है कराकस। वेनेजुएला के बाद में आप जब पश्चिम के साइड में जाएँगे दक्षिण अमेरिका के, तो यहाँ पर जो देश आपको बड़ा सा दिख रहा है ये हमारा है कोलंबिया। कौन सा देश है? कोलंबिया। और यहाँ की राजधानी है बोगाटा। क्या नाम है? बोगाटा। कोलंबिया के आप नीचे आएँगे तो ये जो आपको छोटा सा देश दिख रहा है ये हमारा है इक्वाडोर। क्या नाम है इसका? इक्वाडोर। और यहाँ की राजधानी हमारी है क्यूटो। क्वेटो आपको अलग है, क्वेटो उसका नाम है जो कि आपको मिलता है जापान में, क्वेटो, लेकिन ये हमारा है क्यूटो। ठीक है, तो आपको गलत नहीं करना है, क्यूटो अलग है, क्वेटो अलग है। इक्वाडोर और यहाँ की राजधानी क्या है? क्विटो। इक्वाडोर के आप नीचे आएँगे तो यहाँ पर हमारा एक देश है, इसके बारे में तो आपने सुना ही होगा, इस देश का नाम है पेरू और यहाँ की राजधानी हमारी है लीमा। क्या नाम है? यहाँ की राजधानी का नाम है लीमा। फिर आपको जो ये पूरा पश्चिमी तट है यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा सा देश दिखेगा, बहुत ही जिसका बहुत ज़्यादा दूरी तक विस्तार है, जिसकी लंबाई ज़्यादा है, और इस देश का क्या नाम है? इसका नाम है चिली। इस देश का नाम है चिली और यहाँ की राजधानी हमारी है सेंटियागो। सेंटियागो, अगर आपने कैरिबियन आप पायरेट्स मूवी देखी होगी तो उसमें सेंटियागो में जाते हैं और वहाँ पर वो पूरी जो मूवी है कैस्पियन सागर के आसपास स्पेन से लेकर के इंग्लैंड तक पूरी जो कहानी है वो उसके बीच की समुद्री लुटेरों की यात्राओं को दिखाया जाता है। तो वहाँ पर सेंटियागो में भी जाती है। तो सेंटियागो कहाँ पर है? चिली में। उसके बाद में ये आपको एक देश दिख रहा होगा जिसे हम लोग कहते हैं अर्जेंटीना। अर्जेंटीना की बात करें तो ये मुख्य रूप से हमारे दक्षिण अफ्रीका के निचले हिस्से, सॉरी दक्षिण अमेरिका के निचले हिस्से में है और इसकी राजधानी क्या है? ब्यूनस आयर्स।
क्या नाम है इसका? ब्यूनस आयर्स। उसके बाद में यहाँ पर आपको एक छोटा सा देश दिखेगा जिसे हम लोग कहते हैं उरुग्वे, और उरुग्वे की राजधानी क्या है? मोंटेवीडियो। मोंटेवीडियो इसकी राजधानी है उरुग्वे की। अब हम लोग बात करेंगे दक्षिण अफ्रीका के, दक्षिण अमेरिका के दो देशों के बारे में जो कि स्थल रुद्ध है। स्थल रुद्ध का मतलब लैंड लॉक है। लैंड लॉक का मतलब क्या होता है? ऐसे देश जो डायरेक्टली एक्सेस नहीं पाते हैं कहां पर? सी में। तो ये हमारे देश हो गए, आपको यहां पर दिख रहा होगा ये सारे हमारे देश हैं। इन दो देशों में हमारा जो पहला देश है इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसका नाम है बोलीविया। इसका नाम क्या है? बोलीविया। और यहाँ की राजधानी है सुक्रे। बोलीविया के बाद में यहाँ पर जो दूसरा देश है, इस दूसरे देश को हम लोग क्या कहते हैं? पराग्वे। क्या नाम है इसका? पराग्वे। और यहाँ की राजधानी है असंसियन। क्या नाम है? असंसियन पराग्वे की राजधानी है। तो ये हमारे हो गए दक्षिण अमेरिका के प्रमुख देश। दक्षिण अमेरिका के बाद में अब हम लोग आगे चलते हैं और बात करते हैं अफ्रीका महाद्वीप के देशों के बारे में। अफ्रीका महाद्वीप में सबसे ऊपर यहाँ पर आपको एक देश मिलेगा जो कि एशिया के साथ में जुड़ा हुआ है और इस देश का नाम है मिस्र, या इसे हम लोग इजिप्ट भी कहते हैं। मिस्र की बात करें तो इसकी राजधानी है कायरो। मिस्र की राजधानी क्या है? कायरो। और आपको पता होगा कि ये जो आपको द्वीप दिख रहा है यहीं से हमारी सुएज नहर होकर के गुजरती है, जिसपे पूरी तरीके से हक किसका है? मिस्र का। तो मिस्र को यहाँ से जो व्यापारिक जहाजें गुजरती हैं उससे काफी सारा रेवेन्यू प्राप्त होता है। मिस्र के बाद में यहाँ पर हम आएंगे तो यह एक छोटा सा देश है जिसे हम लोग कहते हैं इथियोपिया। क्या नाम है इसका? इथियोपिया। और इथियोपिया की राजधानी क्या है? अदिस अबाबा। अदिस अबाबा क्या है? इथियोपिया की राजधानी। इथियोपिया के बाद में ये जो आपको पूरा तट के पास में देश दिख रहा होगा हरे कलर का, इस देश का नाम है सोमालिया। और सोमालिया की राजधानी क्या है? मोगादिशु। सोमालिया की राजधानी क्या है? मोगादिशु। और यहीं पर हमारा एक छोटा सा देश और है जिसे हम लोग कहते हैं जिबूती, और यहीं पर एक देश है इरिट्रिया। तो ये हमारे सारे आते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। ये चारों देश आते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। उसके बाद में आप नीचे चलेंगे तो ये जो आपको रेड कलर का देश दिख रहा होगा ये हमारा है केन्या, और यहाँ की राजधानी क्या है? नैरोबी। तो केन्या से मैच होता होगा तो नैरोबी के बारे में आपने सुना होगा कि आज का मैच जो है वो नैरोबी में होगा। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। केन्या के बाद में आप इसके ठीक नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमारा एक देश है जिसे हम लोग कहते हैं तंजानिया। क्या नाम है इसका? तंजानिया। और तंजानिया की राजधानी है दर इस सलाम। क्या नाम है? तंजानिया की राजधानी है दर इस सलाम। तंजानिया के बाद में आप नीचे आएंगे तो ये हमारा एक तट से सटा हुआ देश है जिसे हम लोग कहते हैं मोजाम्बिक, और मोजाम्बिक की राजधानी है मप्पिटो। मप्पिटो है मोजाम्बिक की राजधानी। मोजाम्बिक के बाद में अंदर आपको एक देश दिखेगा जो कि पूरी तरीके से स्थल रुद्ध है, और इस देश का नाम है जिम्बाब्वे। तो आपको याद रखना है एक स्थलरुद्ध देश जो कि अफ्रीका में है, इसका नाम है जिम्बाब्वे और इसकी राजधानी है हरारे। तो इसे भी आपने सुना होगा हरारे इंटरनेशनल वनडे के बारे में, तो हरारे आपको याद होगा। हरारे के बाद में आप नीचे आएंगे यहाँ पर, तो इस देश के बारे में भी आपको अच्छे से पता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी क्या है? यहाँ की राजधानी है केप टाउन और ये पूरी तरीके से हमारे इसी तट पर स्थित है। बार्थोलोम्यो डियाज जो चौदह सौ चौरासी में पुर्तगाल से चला था, वह सबसे पहले इसी तट पर पहुंचा था, इसीलिए इसे हम लोग उत्तम आशा अंतरीप भी कहते हैं, केप ऑफ गुड होप भी इसे कहा जाता है। और बार्थोलोम्यो डियाज चौदह सौ चौरासी में यहीं पर पहुंचा था अफ्रीका के पास। दक्षिण अफ्रीका में दो छोटे-छोटे देश हैं, एक तो हमारा है लेसोथो और एक देश और है, तो उस देश के बारे में भी आपको बताना है। यहाँ पर आपको देख रहे होंगे कि दो देश आपके दक्षिण अफ्रीका में है, तो उन दोनों देशों के बारे में भी आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। दक्षिण अफ्रीका के बाद में यहाँ पर ऊपर आपको एक देश मिलेगा जिसे हम लोग कहते हैं नामीबिया। क्या नाम है इस देश का? नाम है नामीबिया और नामीबिया की राजधानी है विंडहॉक। रा-, नामीबिया की राजधानी क्या है? विंडहॉक। नामीबिया के बाद में ऊपर आपको एक देश दिख रहा होगा, इस देश को हम लोग कहते हैं अंगोला। क्या नाम है इसका? अंगोला। और यहाँ की राजधानी जो है उसका नाम है लुआंडा। क्या नाम है? लुआंडा यहाँ की राजधानी है। उसके बाद में आप जब ऊपर यहाँ पर पहुंचेंगे तो ये हमारा एक देश है जिसे हम लोग कहते हैं कांगो। इसे हम लोग क्या कहते हैं? कांगो। और इसकी राजधानी है ब्राजाविली। क्या नाम है? ब्राजाविली यहाँ की राजधानी है। कांगो के बाद में अब हम लोग चलते हैं पश्चिमी दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका में। तो पश्चिमी अफ्रीका में जो ये आपको स्थलरुद्ध देश दिख रहा है, इस देश को हम लोग कहते हैं माली। क्या नाम है इसका? माली। और माली की राजधानी है बमाको। माली की राजधानी क्या है? बमाको। माली से सटा हुआ हमारा एक देश है जो कि तट के साथ में सीमा बनाता है और इस देश को हम लोग नाम देते हैं मॉरिटानिया। क्या नाम है? मॉरिटानिया। और यहाँ की राजधानी है नौकचाट। क्या नाम है? नौकचाट हमारे मॉरिटानिया की राजधानी है। उसके बाद में आपको यहाँ पर ऊपर एक देश दिखेगा जो कि तट से सटा हुआ है, जिसे हम लोग कहते हैं पश्चिमी सहारा या वेस्टर्न सहारा भी कहते हैं। यहाँ की राजधानी नौकचाट नहीं है, राजधानी के बारे में मुझे कंफर्म नहीं है, शायद यहाँ पर गलत प्रिंट हो गया है, तो आप लोग इसे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि पश्चिमी सहारा की राजधानी क्या है। उसके बाद में ऊपर आपको एक देश दिखेगा और इस देश का नाम है मोरक्को। क्या नाम है? मोरक्को। और यहाँ की राजधानी है रबात। क्या नाम है? मोरक्को की राजधानी है रबात। अफ्रीका के अब जो आपको बीच में देश दिख रहे होंगे, आइए इन देशों के बारे में बात करते हैं। तो सबसे ऊपर एक हमारा देश है और इस देश का नाम है अल्जीरिया। क्या नाम है? इस देश का नाम है अल्जीरिया और अल्जीरिया की राजधानी है अल्जीयर्स। क्या नाम है? अल्जीरिया की राजधानी का नाम है अल्जीयर्स। उसके बाद में ये जो आपको ग्रीन कलर का देश दिख रहा होगा, इसे हम लोग कहते हैं लीबिया। क्या नाम है? लीबिया, या इसे हम लीबिया भी कहते हैं, और इसकी राजधानी है त्रिपोली। लीबिया की राजधानी क्या है? त्रिपोली। उसके बाद में यहाँ पर नीचे आप आएँगे तो यहाँ पर आपको एक देश दिखेगा जिसे हम लोग कहते हैं नाइजर। अब आपको ये चीज याद रखनी है कि अफ्रीका में आपको दो देश मिलेंगे, एक तो हमारा है नाइजर और एक हमारा है नाइजीरिया। तो नाइजर की राजधानी क्या है? नियामे। और इसके ठीक नीचे जो हमारा देश है इसे हम लोग कहते हैं नाइजीरिया। और नाइजीरिया की राजधानी क्या है? अबूजा। नाइजीरिया की राजधानी है अबूजा और नाइजर की राजधानी है नियामे। अब हम लोग आगे चलते हैं। ये जो आपको अफ्रीका के मध्य में एक बड़ा सा देश दिख रहा है, इस देश को हम लोग कहते हैं रिपब्लिक ऑफ कांगो। क्या नाम है? Republic of Congo. और यहाँ की राजधानी है किंशासा। और किंशासा के बारे में मैंने आपको बायोलॉजी में बताया था कि किंशासा में ही सबसे पहले एड्स जो डिसीज है इसकी खोज की गई थी। तो रिपब्लिक ऑफ कांगो है और यहाँ पर जो छोटा सा था वो हमारा था कांगो, डेमोक्रेटिक कांगो था। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, नाइजर नाइजीरिया अलग है, रिपब्लिक ऑफ कांगो और कांगो ये दोनों अलग हैं। कांगो के बाद में ये ऊपर आपको एक देश, देश दिख रहा है, इस देश को हम लोग नाम देते हैं चाड। क्या नाम है? चाड। और यन डजामेना यहाँ की है राजधानी। थोड़ी अजीब सा नाम है, तो आपका प्रोनाउंसिएशन अगर अच्छा होगा तो आप बता सकते हैं। वैसे यहाँ पर यन डजामेना ही मुझे लगा, इसीलिए मैंने यहाँ पर लिखा है। चाड के बाद में ये आपको एक देश दिख रहा होगा बीच में, और इस देश का नाम है सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक। क्या नाम है? सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक। और यहाँ की राजधानी है बैंगई। क्या है? यहाँ की राजधानी है बैंगई। कुछ अन्य देशों के बारे में बात करते हैं जो छोटे-छोटे से हैं। इस देश की बात करें तो ये देश हमारा कौन सा है? युगांडा। युगांडा जहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री गए थे और यहाँ पर गायों को दिया था। युगांडा में बहुत सारे भारतीय रहते हैं और यहाँ की जो अर्थव्यवस्था है उनमें भारतीयों का योगदान बहुत ज़्यादा है। तो युगांडा की राजधानी क्या है? कंपाला। क्या नाम है? कंपाला। युगांडा के नीचे यहाँ पर जब आप आएंगे तो ये जो येलो कलर की कंट्री दिख रही होगी, इस कंट्री का नाम है जाम्बिया। इस कंट्री का क्या नाम है? जाम्बिया। और यहाँ की राजधानी है लुसाका। क्या नाम है? लुसाका यहाँ की राजधानी है। जाम्बिया के बाद में अब नीचे आएंगे तो ये जो आपको एक स्थल रुद्ध देश दिख रहा होगा, इस देश का क्या नाम है? बोत्सवाना। क्या नाम है? बोत्सवाना। और बोत्सवाना की राजधानी है गैबोरेन। देखिए जो आपको अंदर देश दिख रहे हैं इन देशों को आपको जरूर याद रखना चाहिए, क्योंकि ये हमारे होते हैं स्थल रुद्ध देश और परीक्षा में अक्सर आपसे ये प्रश्न पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा देश स्थल रुद्ध है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, चाहे हम बात करें चाड की, या फिर हम बात करते हैं नाइजर की, या फिर हम बात करते हैं सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक की, रिपब्लिक ऑफ कांगो की, इसके अलावा युगांडा की, जाम्बिया की, बोत्सवाना की, तो ये सारे आपके लैंडलॉक देश हैं।
तो यहाँ तक हमने समझ लिया। अब आइए हम देशों पे चलते हैं और उनकी मुद्राओं के बारे में बात करते हैं। जैसे कि सबसे पहला हमारा देश है फिनलैंड। हम लोग यूरोप के देशों से प्रारंभ करेंगे और यूरोप के देशों की मुद्राओं को याद रखना थोड़ा सा आसान है, क्योंकि यहाँ पर यूरोपियन यूनियन है और यूरोपियन यूनियन में लगभग 28 देश हैं और इन 28 देशों की मुद्रा यूरोपियन यूरो ही है। तो ये आपको याद रखना है, Finland European euro, Germany European euro, Spain European euro, Portugal European euro, France European euro, Austria European euro, Italy European euro, Netherland European euro, Belgium European euro. England का जो हमारा है वो पाउंड है, वो आपको याद रखना है। इंग्लैंड इसका हिस्सा है, अभी इस पर पुनः वोटिंग होनी है, लेकिन उसकी अलग से अपनी मुद्रा है। बेल्जियम के बाद में नॉर्वे की बात करें तो नॉर्वे की हमारी जो मुद्रा है इसे हम लोग कहते हैं क्रोन, नॉर्वेजियन क्रोन, स्वीडन की स्वीडिश क्रोन, इसके अलावा स्विट्जरलैंड की स्विस फ्रैंक है। आगे हम बात करते हैं पोलैंड की, तो पोलैंड की पोलिश जरोटी है। इसके बाद में डेनमार्क की है क्या, क्रोन। तो आपको देखिए यहाँ पर याद रखना है, नॉर्वे का भी क्रोन है, स्वीडन का भी क्रोन है और डेनमार्क का भी क्रोन है। उसके बाद में इंग्लैंड का है पाउंड। तो ये मैंने आपको पहले ही बताया था। अब हम लोग आगे चलते हैं, कुछ अन्य देशों की मुद्राओं के बारे में बात करते हैं, जैसे कि कनाडा का है कनाडियन डॉलर। अमेरिका की बात करें तो अमेरिका का क्या है, अमेरिकन डॉलर। इसके अलावा मैक्सिको की बात करें तो यहाँ का है मुद्रा पेसो, इसे हम लोग क्या कहते हैं, मैक्सिकन पेसो। इसके बाद में क्यूबा है तो क्यूबा का जो मुद्रा है इसे हम लोग कहते हैं क्यूबन पेसो। क्यूबा के बाद में अगला हमारा देश है जमैका, तो जमैका का क्या है, जमैकन डॉलर। अब डॉलर है, डॉलर का मतलब ये नहीं है केवल अमेरिकन डॉलर होता है, अमेरिकन डॉलर है, कनाडियन डॉलर है, जमैकन डॉलर है। इसके अलावा अभी मैं आपको कुछ और डॉलर के बारे में बताऊंगा। वेनेजुएला की बात करें तो यहाँ का जो मुद्रा है इसे हम लोग कहते हैं बॉलीवर। वेनेजुएला के बाद में ब्राजील का है रियाल, रियल नहीं रियाल इसे हम लोग कहते हैं, रियल यहाँ पर लिखा हुआ है तो इसे हम कहते हैं रियाल। पेरू का क्या है, सोल। उसके अलावा अर्जेंटीना का क्या है, पेसो। क्यूबा का भी पेसो, मैक्सिको का भी पेसो, अर्जेंटीना का भी पेसो। लेकिन अर्जेंटीन पेसो है वो मैक्सिकन पेसो है और वो क्यूबन पेसो है। अर्जेंटीना के बाद में चिली का भी है पेसो। दक्षिण अफ्रीका की बात करें तो यहाँ की मुद्रा का नाम है रैंड। केन्या की बात करें तो यहाँ की मुद्रा है सिलिंग। मिस्र की बात करें तो यहाँ की मुद्रा है पाउंड। गिनिया की बात करें तो यहाँ का मुद्रा है फ्रैंक। इक्वाडोर की बात करें तो यहाँ की मुद्रा है यूएस डॉलर। तो आपको याद रखना है यूएस डॉलर हमारे यहाँ की भी मुद्रा है यूएस की, इक्वाडोर की है और जिम्बाब्वे की भी मुद्रा है यूएस डॉलर। अगला हमारा है कोलंबिया, यहाँ की मुद्रा भी है कोलंबियन पेसो। कुछ अन्य देशों के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे कि युगांडा का है सिलिंग, इसके अलावा केन्या का भी है सिलिंग, चाड का है फ्रैंक, उसके अलावा मोरक्को का है दिरहम।
फिर हम बात करते हैं कांगो का, तो यहाँ का भी है फ्रैंक। नामीबिया का भी है नामीबियन डॉलर, और इसके अलावा तंजानिया का भी है सिलिंग, जिम्बाब्वे का है यूएस डॉलर। तो इस तरह से हमने मुद्राओं की बात की। देखिए, अब इतने सारे देश हैं, इतनी सारी मुद्राएं हैं, तो आप सबको याद नहीं रख सकते हैं, लेकिन आपको याद रखना है कि जो भी देश किसी भी कारण से न्यूज में रहे, या हमारे देश के किसी नेता ने किसी देश की यात्रा की हो, या किसी देश में कोई प्रोग्राम का आयोजन हुआ हो, तो उन देशों के बारे में वहाँ की राजधानी, वहाँ की स्थिति कहाँ है, वहाँ की मुद्रा क्या है, इसके बारे में आपको याद रखना है। इसीलिए जो मैं करंट अफेयर की वीडियो बनाता हूँ उसमें मैं इन सारी चीज़ों को लोकेट करता हूँ। तो इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। आपने समय दिया उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for listening. जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।